आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
सवाल है निम्न में से अभिक्रिया के लिए DeltaE की तुलना में DeltaH कम है। चार हमको अभिक्रिया दी हुई हैं। देखो ये कह रहा है DeltaH जो है वह DeltaE से कम है, और आप जानते हो DeltaH और DeltaE में क्या रिलेशन होता है। जब एक आपकी अभिक्रिया होती है, एक अभिक्रिया के लिए, एक अभिक्रिया के लिए DeltaH बराबर delta E plus delta N G R T होता है। यहाँ पर DeltaH का मतलब क्या है? एंथैल्पी में परिवर्तन। DeltaE का मतलब क्या है? आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन। डेल्टा एन जी का मतलब क्या है? गैसीय अवस्था के मोलों की संख्या में परिवर्तन। आर का मतलब है यूनिवर्सल स्थिरांक और टी का मतलब है ताप। यानी कि यहाँ पर जो हमारा मेन रोल प्ले करेगा वो करेगा delta N G. Delta N G मतलब मैं लिख देता हूँ एक बार, गैसियस मोलों की संख्या में, मोलों की संख्या में परिवर्तन। यानी कि हम कह सकते हैं, यानी कि उत्पाद के गैसीय मोल, उत्पाद के गैसीय मोल माइनस अभिकारक के गैसीय मोल। अगर उत्पाद के गैसीय मोलों में से अगर हम अभिकारक के गैसीय मोलों को माइनस कर दें तो क्या आ जाता है? डेल्टा एन जी हमारा निकल के आ जाता है। अगर यहाँ पर, यहाँ पर ज़्यादा कौन है? डेल्टा, सॉरी, यहाँ पर बड़ा कौन है? DeltaE. DeltaE बड़ा होगा कब? जब DeltaH, यानी कि अगर हमारा डेल्टा एन जी यहाँ पर क्या हो जाए, माइनस में आ जाए। अगर डेल्टा एन जी हमारा नेगेटिव हो गया तो DeltaH बराबर क्या हो जाएगा? DeltaE माइनस में कुछ नंबर आ जाएगा, माइनस में कोई नंबर आर टी आ जाएगा। मैंने मान लिया माइनस वन था तो माइनस वन आर टी आ जाएगा। इसका मतलब अब बड़ा कौन हो जाएगा? आपका DeltaE हो जाएगा। यानी कि DeltaH को अगर DeltaE के बराबर होना है तो DeltaE में तो कुछ घटेगा, इसका मतलब DeltaE बड़ा होगा। अब हमको देखना है ऐसा होगा कब, DeltaE DeltaH से बड़ा होगा कब? जब आपका डेल्टा एन जी क्या हो, नेगेटिव हो। और मैं आपको डेल्टा एन जी का मतलब बता चुका हूँ, गैसियस मोलों की संख्या में परिवर्तन, यानी कि उत्पाद के गैसीय मोल माइनस अभिकारक के गैसीय मोल। अब हम एक एक करके अभिक्रिया में बात करेंगे। पहली अभिक्रिया है C six H twelve O eleven, यहाँ पर है आपका ठोस, सिक्स ओ टू गैस और बना रहा है six C O two plus six H two O liquid, और ये जो सी ओ टू है वो क्या है, गैस है। तो डेल्टा एन जी में अगर हम बात करें यहाँ पर देखो ये तो लिक्विड है, इसकी तो बात होगी नहीं। छः मोल क्या है आपके सी ओ टू के गैसियस मोल माइनस और छः ही क्या है गैसियस के, यानी कि ओ टू के। तो डेल्टा एन जी की वैल्यू तो यहाँ पर जीरो है, और जब डेल्टा एन जी की वैल्यू जीरो होगी तो DeltaH बराबर क्या होता है, DeltaE. तो इसका मतलब यह जो अभिक्रिया है वह ये जो पूछा है उसको प्रूफ नहीं कर पा रही है। हमको क्या चाहिए, delta E greater than delta H, तो यह तो गलत हो जाएगा फिर। अब दूसरी अभिक्रिया है two H two gas, two S O two gas plus O two gas हमारा बना रहा है two S O three gas. अगर मैं यहाँ पर डेल्टा एन जी निकालता हूँ तो डेल्टा एन जी का मतलब क्या होगा, उत्पाद के गैसियस मोल कितने हैं यहाँ पर, दो माइनस दो प्लस एक, दोनों ही गैसियस हैं तो कितने हो गए तीन, तो यह क्या आ गया, माइनस एक आ गया। और यहाँ पर अगर डेल्टा एन जी आपका नेगेटिव आ रहा है तो इसका मतलब हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है जो DeltaE होगा वो डेल्टा एच से ज़्यादा होगा। तो ये जो आपकी दूसरी अभिक्रिया है वह DeltaE का मान उसमें डेल्टा एच से ज़्यादा होगा। चलो एक बार हम तीसरे और चौथे में भी चेक कर लेते हैं। देखो तीसरे में देखो यहाँ पर एन ओ टू के कितने गैसियस मोल दिए हुए हैं तीसरी अभिक्रिया के लिए। डेल्टा एन जी बराबर तीसरी अभिक्रिया के लिए उत्पाद जो है उसमें दो मोल हैं और अभिकारक में एक गैसियस मोल है, तो यह क्या हो जाएगा प्लस वन, और प्लस वन होता है तो DeltaH DeltaE से बड़ा होता है, और पूछा क्या है DeltaE बड़ा होना चाहिए, तो ये भी नहीं होगा। चौथे में अगर हम देखें डेल्टा एन जी क्या होगा, उत्पाद के मोल कितने हैं दो, अभिकारक में एक एन टू का है और एक ओ टू का है, तो माइनस दो बराबर जीरो, तो ये भी नहीं होगा। तो हमारा जो ऐसी अभिक्रिया कौन सी है जहां DeltaE क्या हो, डेल्टा एच से बड़ा हो, कब होगा जब डेल्टा एन जी आपका नेगेटिव है, वो कौन सी में आ रहा है दूसरी वाली अभिक्रिया में। तो ये जो हमारी दूसरी अभिक्रिया है यही इसका सही उत्तर है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।